दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं 4x4's house plan говорить जैसा कि आपने!!!!! ढदेकर आए आये हैं आपके इस अफने स्क्रीन पर और आप उस मॉलोड ऑनों को देख भी कोई ऐसा ही model design करवाना चाहते हैं तो आप हमें comment करके बता सकते हैं और यह दिया आप दोस्तों एक personal तोर से अगर कोई school की बात करें होटल restaurant घर कुछ भी design करना चाहते हैं तो आप हमारी paid service का भी use कर सकते हैं मैंने एक paid service start की है हमारा number आपको description में मिलेगा whatsapp number है आप हमें आप पर contact करें आप से बात करके जो भी आपकी requirement होगी उसके according आपका house plan किया जाएगा लेकिंगे बस आपको याद यह रखना वो एक paid service है तो फिरी में अगर आपको house create करवाना तो आप प्लीज वहाँ पर contact ना करें आप comment करके हमें बता शकता है तो जो आज का प्लान है यह पूरा discuss करेंगे उससे पहले हम आप से जलू करना चाहेंगे अगर आपने अभी तक इसमाल house plan चैनल को subscribe नहीं किया है दोस्तों जब भी आपने mobile phone या laptop और वीडियो हमारा watch करते है तो यहाँ पर पर एक red color का button दिखता है subscribe लिखा रहता है red color चे इसको आपको click करना है और एक वेल लगा icon आएगा इस पर click करके all notification on कर लेना है आपको ध्यान यह रखना है अगर यहाँ पर red already है तब ही आपको click करना है और subscribe यहाँ पर जाना चाहिए तो आप हमारे चैनल से जोड़ जाएंगे और आप जो भी चाहते हैं जब भी वीडियो अप्लोड करूंगा आप तक हमारे notification पहुंचेगा और आप हमारे वीडियो को देख पाएंगे तो यह पूरा करने के बाद फिर से मैं चलो आपको ले चलूँगा उसी model पर तो सबसे पहले इस plan का मैं आपको front elevation दिखा देता हूं front से zoom करके दिखा देता हूं यह दिखिए zooming के बाद यह मैंने into का texture दिया है दोस्तों यह आपका railing का design है जैसा कि आप देख पा रहा होगे यह पूरा railing है first floor की बात करें है second floor की बात करें यह यह आपकी window दोनों तरफ similar ही मैंने plan design किया यह भी window है और यह आपका zoom करने के बाद plan का पूरा overall look दिखता है यह अगर हम बात करें दोस्तों बरसाद में पानी वगएर हम आपका gate ना भीगे तो उसके लिए गुम्टी डाइप का बना दिया है थोड़ा designing जिसमें यह जो खपरहल गाउं में आपका एक road निकला हुआ है इसी plan के तहट अगर हम इसकी ground floor की बात करें तो यह दोस्तों इसका ground floor है आप देखें मैं जूम करता हूँ ground floor में सबसे पहले यह आपका main door है जहां से आप entry करेंगे side में मैंने लगबग 2 feet जगे छोड़ी थी जिसमें आप अपना प्रेड़ यहां पर सबसे front में आपको दो bedroom मिल जाते हैं पहला bedroom यह दूसरा bedroom यह दोनों के लिए अलग-अलग door है अलग-अलग window है क्योंकि front का है तो front में भी window दिया है जैसे आप अंदर जाते हैं तो दोस्तों एक इस room के लिए command मैंने लेटिंग और bathroom और दिया है कि देखें इस room मे command लेटिंग दिया है अगर इस room की बात करें तो सबसे पीछे आपका मिल जाता है यह bathroom बड़ा सा और पीछे के अगर हम बात करते हैं तो यह भी आपका एक बड़ा सा bedroom है जिसमें एक लेटिंग bathroom command यहां पर दिया है और यह एक bedroom है यह आपकी stairs है और यह आपका basement kitchen का area मैंने इस room के लिए attached लेटिंग बात रूम यह भी है और इस room के लिए भी मैंने attached लेटिंग बना रखा है यह आपका stairs जहां से आप उपर जाएंगे बीच में आपका kitchen होगा और बीच में जो आपको space दिख रहा है यह hall type का होगा जहां पर अपना एक बड़ा सा जाल रखवा सकते जिसमें आपका रोशनी बगएरा proper तरीके से आती रहे तो यह तो इसका ground floor हो गया है चालेश बाई चालेश का अगर हम बात करें इसके first floor के तो यह first floor है इससे रेलिंग आप इसकी देखें लगए दो से धाई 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 फट का मैंने चंजा निकाला है बहार और एक चीज दोस्तों यह मैंने दो पिलर बनाए हैं राउंड गूल कर रहे हैं सर्कल वाले जिससे आपका जो मैंने उपर सबसे गुम्टी बनाया उसको रखने की काम आएगा और इससे आपका आगे का लुक भी थोड़ा चेंज हो जाता है तो अगर हम बात करें आगे का तो यही दो स से राउंड गलर कर नकाल दिया जिसमें आप यह रेलिंग देख पा रहे होंगे और पूरा सेम टू से वही डेजाइन है देखिया आप अगर नीचे वाइट बैक्ग्राउंड की बज़े से सही से ना समझ पाया हो तो यहां आप समझ लें मैंने फिर से वही चीजें चार बैड डूम दिये है चारो गौर्णर पर है एक गेश्रूम हो जाएगा इसके बाद यह आपका बातरूम है और इस रूम के लिए स्काइण टौाले यह स्टीयर से तो यह इसकी फ़र्ष प्रूर की बात हो गई बात करते हैं इसके लाइस प्लूर की तो यह इसका लाज़ प्लोर है चारों तरफ से मने बॉलंटी तीन से चार फिट की दे दिये और रेलिंग दे दिये और ये गुम्टी टैप का बना दिया है और ये आपकी स्टेर्स की छत है तो इस टेर्स जब उपर जाएगा तो आपको उसके लिए गुम्टी बनाना पड़ेगा क्योंकि बरसाद में पानी वगएर आपका नीचे ना जाए और ये में डोर है जिससे आप अपनी छत पर आके आ सकते हैं तो ये पूरा प्लान 40 क्रॉस 40 का हमारे सब्सक्राइबर थे हैं उनके कहने पर डिजाइन किया है जैसा भी आपको मॉडल लगा हमें अपना उपीनियन जरूर बता है शाहसा वीडियो के लाइश से जरूर कर दें और मैं बताना चाहूंगा जो मैंने प्लान करता हूं वह सारा ऐसा चला जाता है तो इसलिए मैं 50% advance payment लेता हूं तो अगर आपके हमसे ही जब बात हो के वहल हमसे बात हो तब ही आप payment करें अन्यता आप किसी को payment ना करें इसका आपको विशेज दिहान रखना है और वह से लोग यह कहते हैं कि मैं 50% payment नहीं करूंगा तो उनका यही रीजन आपका जो भी प्लान होगा लेट बन सकता है बट ऐसा नहीं होगा कि आपके साथ फ्रॉड हो आपका प्लान जरूर क्रेट किया जाएगा अगर मैं दो दिन के लिए बोलता हूं तो हो शक्ता फ्रेंडों को जरूर सेयर करें तो प्लीज वूड़ो को लाइज से जरूर कर दे अगर आपने भी तक चैनल को सब्सक्राब नहीं किया तो जरूर करें थैंक्स वोगा